क्रेकेट के भगवान सचिन ते दुलकर अपना आखरी रेस खेलने को तैयार हैं लेकिन उससे पहले ICC और BCCI की अध्यक्ष रह चुके शरत पवार ने एक बड़ा खुलासा किया है पवार का कहना है कि धोनी को कप्तान बनाने में सबसे बड़ा हाथ सचिन का ही राय है और सचिन की सोच की वज़े से ही धोनी जैसा कप्तान टीम इडिया को मिला सचिन का धोनी पर सबसे बड़ा उपकार मास्टर ने बनवाया था माही को कप्तान धूनी आज बेशक सफलता की उचाईयां छू रहे हो वो देश के सबसे सक्सिस्फुल कैप्टिन भी हो उनके नाम वर्ड कप का ताज भी हो लेकिन माही की इन तमाम सफलता के पीछे छिपा है मास्टर ब्लास्टर सचिन तिंदूलकर का आशिरवाद जी हाँ ये सच है आज अगर धूनी भारत के कप्तान है तो इसके पीछे है सचिन की दूरगामी सोच जिनके आशिरवाद की वज़े से ही धूनी भारत के कप्तान बन सकी धूनी को कप्तान बनाने के लिए सचिन ने खुद कप्तानी के ताज को ठोकरा दिया और इस बात का खुलासा किया है ICC और BCCI के अध्यक्ष रह चुके शरत पवार ने पवार ने अपने ब्लॉग में लिखा है अब एक ऐसी कहानी जिससे सचिन तिदुलकर और महिंदर सिंग धोनी के सभी फैंस को खुशी हो ये कुछ साल पहले की बात है जब भार्तितीम इंग्लेंड में खेल रही थी मैं भी BCCI प्रमुख होने के नाते लंदन में था एक दिन राहूल द्रविट मेरे पास आये और उन्होंने अपनी बात से मुझे हैरत में डाल दिया द्रविट ने कहा कि वो कप्तानी छोड़ना चाहते हैं क्योंकि इससे उनका खेल प्रभावित हो रहा है मैंने सीधा जवाब दिया नहीं 2020 सीरीज जल्द शुरू होने वाली है और वर्ड कप केवल एक साल बात होना है पवार ने कहा कि द्रविट ने कप्तान के लिए तेंदूलकर के नाम को सुझाया था लेकिन वो सीनिर बल्लेबास इसके इच्छोग नहीं थे पवार ने कहा द्रविट अपने तैसले पर कायम थे उन्होंने अगले कप्तान के लिए सचिन के नाम का सुझाओ दिया मैंने इस विशे पर सचिन से बात की वो द्रविट की जगे कप्तान बनने के इच्छोग नहीं थे उन्होंने धोनी का नाम सुझाया सचिन ने कहा आप उसे आजमाओ वो बहुत अच्छे कप्तान सा भी धोनी मैं जिम्मेदारी के एहसास के साथ यह कह रहा हूँ इससे कहानी में नया मोडा गया सचिन के इस बयान के बाद पवार ने सेलेक्शन कमिटी से बात की और धोनी के नाम पर महर लग गए सचिन के इस फैसले ने भारते करकेट में नए यूख की शुरुआत करती जहां से सचिन की सोच को परवान चड़ाते होए धोनी ने भारते करकेट की तस्वीर बदल करती हाला की जानकारों की मानिक तो धोनी के कप्तान बने के बाद भी